Arab American, Muslim American. We had everybody, and it was beautiful.
पिछले कई दिनों से सिम्पसन कार्टून को लेकर के बातें चल रही थी कि क्या सिम्पसन कार्टून प्रिडिक्ट कर चुका है कि नेक्स्ट यूएस का प्रेसिडेंट कौन होने वाला है, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने सिम्पसन कार्टून की इस प्रिडिक्शन को गलत साबित कर दिया है। Welcome दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे इस वक्त सोशल मीडिया पर क्या वायरल चल रहा है। तो
Mister Donald Trump.
जीत चुके हैं, बन चुके हैं यूएस के दूसरी बार प्रेसिडेंट, लेकिन सोशल मीडिया पर क्या असर पड़ रहा है, क्या कुछ बातें चल रही हैं कि क्या फ़लस्तीन पर जो हमले हो रहे हैं वो रुकेंगे नहीं रुकेंगे, अनभक्तों में मिठाइयाँ, प्राइज, गिफ्ट सब चल रहा है। शेयर करेंगे इस वीडियो में। जाने माने कॉमेडियन है वीर दास, गोदी मीडिया के पत्रकार राहुल कंवल का स्क्रीनशॉट शेयर करते हैं, उनके ट्वीट का ट्रोलिंग करते हैं, ऐसा क्या ट्वीट कर दिया वो आपके साथ शेयर करेंगे। सतीश शाह, परेश रावल जिस तरीके से वक्फ बोर्ड को लेकर के सवाल उठा रहे हैं, उनकी भी ट्रोलिंग चल रही है। साथ ही साथ शेयर करेंगे छोटे बड़े अपडेट्स वीडियो में। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सभी से गुजारिश के चैनल को सब्सक्राइब और रीच के लिए लाइक शेयर कमेंट करना ना भूला करें। तो ये जुगलबंदी फिर से रोमांचित होने वाली है, क्योंकि लगातार इस चीज़ का इंतजार हो रहा है कि प्रधानमंत्री मोदी और डोनाल्ड ट्रंप फिर से एक साथ एक स्टेज पर मिले और कुछ इस तरीके की बातें हो।
I present to you my friend Mister Donald Trump.
As the great religious teacher, Swami Vivekananda.
मेरा मतलब इस तरीके की बातें ना हो, लेकिन हाँ, दो मुल्कों के बीच इस तरीके के ताल्लुकात होने बेहद ज़रूरी है। और लगातार जश्न का माहौल है डोनाल्ड ट्रंप के खेमे के अंदर, नाच गाना चल रहा है, मीम चल रहे हैं। अब सोशल मीडिया पर यह कहा जा रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप जीते हैं या एलोन मस्क जीता है, लेकिन कमला हैरिस जो हारी है, सोशल मीडिया पर यह चल रहा है कि उन्हें तो हार नहीं था, क्योंकि कमला नाम तो ठीक है, लेकिन नाम के आगे जो हारिस लगा हुआ है उसकी वजह से तो उन्हें हार नहीं था। ये अनभक्तों के खेमे में लगातार चल रहा है। लेकिन जो जाने माने पत्रकार हैं उनकी तरफ से कहना है कि कमला हैरिस जो है वो गाजा में हो रहे नरसंहार का साथ दे रही थी और इसी वजह से जो है वो उनको ये सजा मिली है। सोशल मीडिया पर एक तरफ तो सपोर्ट चल ही रहा है डोनाल्ड ट्रंप का, सड़कों पर भी ये वीडियो वाराणसी की बताई जा रही है। डोनाल्ड ट्रंप की जीत के बाद जो है वो इस तरीके का जश्न देखने को मिला। अब सोशल मीडिया पर यह चल रहा है कि जब डोनाल्ड ट्रंप स्पीच दे रहे थे तो मोदी मोदी के नारे लगे। अब पूरा टाइम जब तक ये इलेक्शन था उससे पहले एलोन मस्क लगातार जो है वो डोनाल्ड ट्रंप को पिच कर रहे थे, डोनाल्ड ट्रंप के बारे में बातें कर रहे थे, उनको वोट करने की बातें कर रहे थे, यानी पूरा सपोर्ट एलोन मस्क का डोनाल्ड ट्रंप के लिए था। लेकिन यहाँ पर जिस तरीके से ये बातें अनभक्तों के खेमे में चल रही हैं कि डोनाल्ड ट्रंप की स्पीच के दौरान मोदी मोदी के नारे लगे, इसको एलोन मस्क फैक्ट चेक कर रहे हैं, बोल रहे हैं ऐसा नहीं हुआ।
गजब बेइज्जती है।
और दूसरी तरफ मीडिया के अंदर जिस तरीके की बातें चल रही है, सुशांत सिन्हा का कहना है, उनका कहना है कि अब राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप और प्रधानमंत्री मोदी को मिलकर गूगल का चुनाव प्रभावित करने वाले भूत उतारना चाहिए, यानी गूगल चुनाव को जो प्रभावित करता है उसका भूत उतारना चाहिए, यानी गूगल पर लगाम करने की बात हो रही है, क्योंकि भारत के चुनाव में यूट्यूब ने नंगाई की थी, यूएस इलेक्शन में भी यही कुछ हुआ था जो सबने देखा था।
इलाज बहुत ज़रूरी है बॉस। यानी एलॉन मस्क अपने ट्विटर से लगातार अगर डोनाल्ड ट्रंप की तारीफें कर दे, प्रचार कर दे डोनाल्ड ट्रंप को और उनकी पार्टी को, तो वो कोई टेंशन की बात नहीं है, वो ठीक है, वो चलेगा। लेकिन अगर गूगल दूसरे पक्ष की बात करने लगे, यूट्यूब के अंदर जो यूट्यूबर्स हैं अगर दूसरी तरफ की बात करने लगे, तो भैया इलाज तो करना बनता है। अब सोशल मीडिया पर इस बयान के बाद ये कहा जा रहा है कि इलाज गूगल का कम और ऐसे पत्रकारों का ज़्यादा करना चाहिए जो इस तरीके की बातें करते हैं और गंदगी मचाते हैं। यानी सुशांत सिन्हा की ही ट्रोलिंग शुरू हो जाती है। लेकिन अनभक्तों के खेमे में जश्न का माहौल है, यानी अलग ही खुशियां देखने को मिल रही है डोनाल्ड ट्रंप की जीत के बाद अनभक्तों के खेमे में। लेकिन यहाँ पर डोनाल्ड ट्रंप के बयान को कोट किया जा रहा है और बताया यह जा रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप ने यह कहा था कि मेरे कार्यकाल में कोई और युद्ध नहीं होगा। यानी डोनाल्ड ट्रंप ये कह रहे हैं कि जो जंगें हो रही हैं मेरे कार्यकाल में नहीं होने दी जाएंगी। और सिर्फ उतना ही नहीं, मिडिल ईस्ट के एक्सपर्ट्स का भी यही मानना है। उनका कहना है कि ट्रंप की जीत के बाद हो सकता है नेतन्याहू जो हमले कर रहे हैं, जो उन्होंने जंग छिड़ी हुई है, उस पर लगाम लग सकती है। तो ये तो बहुत बड़ी मुश्किल हो जाएगी अनभक्तों के लिए जो जश्न मना रहे हैं, जो लगातार फलस्तीन पर हमले होते हैं, वो डांस करते हैं, यहाँ उनका डांस जो है वो हो सकता है डोनाल्ड ट्रंप रोक दें।
ये सच नहीं है, ये सच नहीं है माँ।
अब दूसरी तरफ मीडिया की रिपोर्टिंग देखिए। अब सोशल मीडिया पर हुआ ये कि जैसे ही डोनाल्ड ट्रंप जीते, यहाँ कुछ अलग अलग ट्वीट्स निकल के आने लगे। ये देखिए, नरेंद्र मोदी पैरोडी अकाउंट से एक ट्वीट सामने आया। इसके अंदर कहा गया कि कॉल पर बात हुई है मेरे दोस्त से और मुबारकबाद दी है, और जिस तरीके से हिंदुओं पर बांग्लादेश के अंदर खालिस्तानी टेररिस्ट जो हमले कर रहे हैं, कनाडा के अंदर जो हो रहा है, इस पर हमने बातचीत करी है। यानी कुल मिलाकर के एक ट्वीट सामने आया है जिसको बाकायदा इंडिया टुडे ने प्रधानमंत्री मोदी का बता करके शेयर कर दिया है।
There's actually a big statement that's come from Prime Minister Narendra Modi.
Prime Minister Modi congratulating. Go on.
That's a strong statement that comes from Prime Minister Narendra Modi.
सोचने वाली बात यह है कि इन्होंने ये पढ़ा भी नहीं कि वो पैरोडी अकाउंट है, यानी वो प्रधानमंत्री मोदी का अकाउंट ही नहीं है, लेकिन इसको ऐसे पढ़ डाला जैसे मोदी का अकाउंट है। अब सोशल मीडिया पर ट्रोलिंग शुरू हो जाती है कहते हुए कि ये नेशनल चैनल है जो मोदी जी की तारीफ में इतने एक्साइटेड है कि उनको ये नज़र नहीं आया कि वो पैरोडी अकाउंट है कि रियल अकाउंट है, और ट्वीट पढ़ डाला। यहाँ देखिए, राहुल कंवल का भी ट्वीट आया। उन्होंने कहा कि सीएनएन अगर आप 15 मिनट देखेंगे तो आप कन्विंस हो जाएंगे कि कमला हैरिस जीत रही हैं, और अगर आप फॉक्स न्यूज़ देखेंगे तो आप कन्विंस हो जाएंगे कि डोनाल्ड ट्रंप जीत रहे हैं। अगर आप एक न्यूट्रल व्यूअर हैं तो आप बहुत कंफ्यूज हो जाएंगे। पत्रकारों को ऐसा नहीं करना चाहिए। सोशल मीडिया पर इस ट्वीट के वायरल होने के बाद कॉमेडियन वीर दास का रिएक्शन आया है राहुल कंवल के इस ट्वीट पर। उन्होंने कहा है लोल, मतलब हिपोक्रेसी की भी सीमा होती है। ये बात बोल कौन रहा है?
साथ ही साथ अपडेट शेयर कर दें कि वक्फ बोर्ड को लेकर के लगातार जो प्रोटेस्ट है मुसलमानों की तरफ से और जमीयत उलमा हिंद की तरफ से जो बयानबाजी है, उनके जो प्रेसिडेंट है अरशद मदनी, उनकी तरफ से जो बयानबाजी है वो तो देखने को मिल ही रही है, लेकिन सोशल मीडिया पर जो नैरेटिव है वो आपकी स्क्रीन पर। सतीश शाह है, जाने माने एक्टर है, उनके तरफ से एक ट्वीट सामने आया है जिसके अंदर उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान का 8.81 लाख स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है, यानी वो पाकिस्तान के एरिया को बताते हैं, यानी 8.81 लाख स्क्वायर किलोमीटर है पाकिस्तान, और वक्फ बोर्ड है 9.40 lakh square kilometre. One Pakistan was created outside, one was created inside. Keep sleeping, this is the amazing work of Congress. यानी यहां पर निशाना कांग्रेस पर है और यह बताने की कोशिश की जा रही है कि पाकिस्तान का जो इलाका है वो वक्फ बोर्ड से भी कम है, यानी वक्फ बोर्ड के पास ज्यादा बड़ी जगह है पाकिस्तान से। एक पाकिस्तान बाहर बना और एक पाकिस्तान अंदर है। इस पर रिएक्ट करते हुए परेश रावल ओह ओह लिखते हैं। अब सोशल मीडिया पर एक्सपोज शुरू हो जाता है इस ट्वीट का कहते हुए कि पाकिस्तान का 8.8 लाख स्क्वायर किलोमीटर जरूर है, लेकिन वक्फ बोर्ड का 8.8 लाख एकड़ है, किलोमीटर नहीं है। यानी एकड़ और किलोमीटर का फर्क बता रहे हैं और कहना यह चाह रहे हैं कि पाकिस्तान से कई गुना छोटा है वक्फ बोर्ड की जो जमीन है, वक्फ के अंदर जो जमीनें आती हैं वो पाकिस्तान से कई गुना कम है। तो अपने आप में जो बातें चल रही हैं उसका फैक्ट चेक होने लगता है। बताया जाता है कि ये ज़मीन किसी और की नहीं है, ये पैसे वाले मुसलमानों की ज़मीन है जो उन्होंने डोनेट करी है वक्फ को, ना कि वो किसी हिंदू धर्म से या हिंदू लैंड की ज़मीन है। ये मुसलमानों से ली गई ज़मीन है और उन्होंने वक्फ करी है वक्फ बोर्ड को। तो यहाँ पर जिस तरीके का नैरेटिव फैलाने की कोशिश की जा रही है, फैक्ट चेक चल रहा है। साथ ही साथ बता दें कि उत्तर प्रदेश सरकार को एक बड़ा झटका लगा है और ये झटका किसी और ने नहीं, सुप्रीम कोर्ट ने दिया है। यूपी सरकार ने जिसका घर तोड़ा है उसे 25 लाख रुपए का मुआवजा दें। सुप्रीम कोर्ट ने उत्तर प्रदेश सरकार को बुलडोजर की एक्शन पर जो है वो फटकार लगाई है। साथ ही साथ जो वक्त दिया है वो 30 दिनों का वक्त दिया है, यानी बुलडोजर से जो घर गिराए गए हैं बुलडोजर की कार्रवाई से, उनको 25 लाख रुपए का मुआवजा देने की बात करी और साथ ही साथ कहा है कि 30 दिन का समय है, इस काम को कर दीजिए। साथ ही साथ आपको बता दें कि ऐसी खबर है जिस पर चर्चा नहीं हो रहा है और अपने आप में एक ऐसी खबर है जो आपके रोंगटे खड़े कर सकती है, क्योंकि लगातार जिस तरीके की बातें चल रही हैं आजकल सोशल मीडिया पर के नए नए बाबा आ रहे हैं, फर्जी बाबा आ रहे हैं, एक बिजनेस सा चल पड़ा है, लगातार कोई मोटिवेशनल स्पीकर बना बैठा है और खूब पैसे कमा रहा है, लगातार इस तरीके की बातें चल रही हैं। शुरू शुरू में उनका खूब फ़ायदा उठाया जाता है, उनकी फॉलोइंग का फ़ायदा उठाया जाता है, लेकिन जब पता चलता है कि भाई उनका एक्सपोज शुरू हो गया है, लोग आलोचना करना शुरू करते हैं तो एकदम पल्ला झाड़ने लगते हैं। इसी तरीके की एक खबर निकल के आई है जो अपने आप में चौंकाने वाली है। खबर है, सचिन गुप्ता रिपोर्ट करते हैं कहते हुए कि यह है साधु अशोक कुमार वर्मा। इसने हरिद्वार में एक आश्रम ज्वाइन किया। धीरे धीरे एक साध्वी से नजदीकियां हुई, फिर दोनों के बीच फिजिकल रिलेशन हुआ। अशोक ने उसकी वीडियो बना ली।
अब अशोक चाहता था कि साध्वी की कुर्सी पर बैठकर करोड़ों का आश्रम कब्जा कब्जा कर ले। साध्वी को भनक लग गई तो उसने ट्रस्ट से अशोक को निकलवा दिया। दबाव बनाने के लिए आरोपी ने वीडियो वायरल कर दी। हरिद्वार पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। अशोक उससे पहले 10 साल इलाहाबाद हाईकोर्ट में वकील रह चुका है। यानी अपने आप में एक ऐसी खबर है जहां अब वो साधु है कि नहीं है या साधु बना है इसलिए ताकि वो आश्रम पर कब्जा कर सके, और जो भी षड्यंत्र खबर में आ रही है उससे तो बिल्कुल बवाल मच जाए। अब सोच के देखिए कि इसी तरीके की कोई बात होती किसी दूसरे समुदाय से जुड़ी हुई, जो आरोपी है उसका नाम किसी दूसरे समुदाय का होता, तो आप जानते हैं कि किस तरीके का हैशटैग ट्रेंड करता, लेकिन इस तरीके की खबर पर बिल्कुल भी कोई बोलने को तैयार नहीं है, एकदम सन्नाटा है। और हम बहुत शुक्रगुजार हैं ऐसे लोगों के जो इस तरीके की खबरें बिना बायसनेस के लाके सामने रखते हैं, जिससे ये पता चलता है कि जो नैरेटिव फैलाया जाता है वो कितना फर्जी है। सोशल मीडिया की बात खबरों में आज के लिए इतना ही। अपनी राय सुझाव कमेंट में जरूर बताएं। मिलूंगा आप सभी से अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।